तो I know भी फिलहाल royal rumble 2024 को होने में एक लंबा चौड़ा टाइम है, लेकिन अभी फिलहाल डब्ल्यू डब्ल्यू एक सुपरस्टार का नेम डिस्कस कर रही है और डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंडीशन के ऊपर royal rumble 2024 का विनर बनाया गया, वो क्या कंडीशन है उसके बारे में बात करेंगे। By the way recent time में United State champion Logan Paul ने रिप्लेस कर डाला रे मिस्टीरियो को। कल का SmackDown का शो इंटरेस्टिंग होगा because ये होगा SmackDown versus AEW head to head और भी कुछ अपडेट्स मिलेंगी इस वाले वीडियो के अंदर। So hello everybody and welcome back to new video. 30 minutes Royal Rumble match को होने में टाइम है, लेकिन इस मैच का डब्ल्यू डब्ल्यू एक विनर डिस्कस कर रही है और एक कंडीशन है। अब वो कंडीशन क्या, अगर वो फुलफिल होती है तो वो बंदा विनर बनने वाला है। और भी जैसा मैंने कहा अपडेट्स मिलेंगी, Smackdown vs AEW होगा head to head. So without wasting any time let's begin this video. देखो वीडियो को मैं शुरू करने वाला हूँ Becky Lynch के साथ में। जिन लोगों को नहीं पता, Becky Lynch रिसेंट टाइम में शो के ऊपर अपीयर होती हैं और यहाँ पर वो सेलिब्रिटी अपीयरेंस देती हैं। JEOPARDY का ये पूरा नाम का शो था जहाँ पर सिक्सटी क्लूज दिए जाते हैं, जितने तुम सही गेस करोगे उसके हिसाब से जो है तुम्हें वहां पर जज किया जाता है, जो मर्जी के लो। अब जितने भी सेलिब्रिटी आए थे आज तक उन्होंने एक चीज नहीं की थी, उन्होंने साठ में से एक आधा क्लू का तो आंसर दे दिया था। बाय the way हमारी जो Becky Lynch है वो एक अलग ही रिकॉर्ड बना बैठी है, because ऐसा पहली बार हुआ JEOPARDY के सेलिब्रिटी अपीयरेंस के अंदर कि एक सेलिब्रिटी आया है और उसने साठ के साठ क्लूज गलत बताए हैं, तो ये अलग रिकॉर्ड था। लेकिन बाय the way तुम लोग को बता दो कि रिसेंट टाइम के अंदर एक व्यूवरशिप का नंबर रिवील हुआ इस वाले शो के लिए, और तुम लोग को बता दो शो की जो व्यूवरशिप ड्रॉ हुई है वो इस साल या फिर इस पूरे JEOPARDY जो इनका सेलिब्रिटी अपीयरेंस वाली चीज चलती है इस पूरे सीजन की हाईएस्ट व्यूवरशिप है, because वो गई है 4.2 मिलियन तक, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है। हमने एक डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार या Becky Lynch अपीयर होने, सोचो उनके लिए कितनी अच्छी बात होगी नहीं कि वो अपीयर हुई, तो उन्होंने साठ के साठ क्लूज गलत बताया, वो अलग चीज थी। लेकिन बाय the way जो उनका एपिसोड है डिस्पाइट उसके 4.2 मिलियन व्यूवरशिप ड्रॉ करा है, जो कि शो की हाईएस्ट व्यूवरशिप है। वो तो congratulation of course Becky Lynch को रिकॉर्ड के लिए नहीं, लेकिन एटलीस्ट इस हाईएस्ट व्यूवरशिप वाली चीज के लिए। इसके बाद वाली जो अपडेट है वो डब्ल्यू डब्ल्यू की कल होने वाले SmackDown के शो के बारे में जुड़ी है, because जो कल का SmackDown का शो होने वाला है वो फैंस के लिए भी और दोनों कंपनीज AEW और डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए एक इंपॉर्टेंट शो होगा, because कल पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि AEW टेलीविजन का एक जो फुल शो है वो कंप्लीट डब्ल्यू डब्ल्यू के एक मेन रोस्टर शो से हेड टू हेड कंपटीशन में होगा। जनरली क्या होता था कि जो SmackDown का आधा घंटा होगा या फिर जो AEW का आधा घंटा होगा, ये आमने सामने आते थे। AEW और एनएक्सटी काफी बार हेड टू हेड कंपटीशन में गए, लेकिन जब से दोनों कंपनी स्टार्ट हुई है ना, ऐसा नहीं हुआ एग्जैक्ट कि SmackDown भी इसी टाइम पे शुरू हुआ है, AEW रैम्पेज या फिर AEW का जो शो है कोलिजन वगैरह जो भी है वो भी उसी टाइम के ऊपर शुरू हुआ है। तो ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि जो कल का एडिशन होगा वहां AEW टेलीविजन भी सेम टाइम के ऊपर एयर ऑन होने वाला है जब डब्ल्यू डब्ल्यू का SmackDown का एपिसोड चल रहा होगा। तो ऑफकोर्स ये एक बहुत MSSIVE कंपटीशन होने वाला है। वैसे MSSIVE तो नहीं होगा, SmackDown है ऑफकोर्स, चाहे रोमन रेंस हो या फिर ना हो, वो AEW कंपनी को तो बीट कर डालेगा। लेकिन कल पता लगेगा क्या AEW के फैंस डब्ल्यू डब्ल्यू देखते हैं या फिर नहीं, because अगर SmackDown के ऊपर ज्यादा व्यूवरशिप आती है और AEW डिक्लाइन में जाता है, वो अपने आप के अंदर एक कहते हैं ना बड़ी चीज़ होने वाली है। लेकिन ऑफकोर्स चाहे इतनी बड़ी चीज़ भी ना हो, अब AEW जितना भी हार्ड ट्राई कर ले, I don't think so किसी भी हालत में SmackDown को व्यूअरशिप या फिर रेटिंग के मामले में हरा सकते हैं। लेकिन फिर भी कल का SmackDown का शो मजेदार होगा जब दोनों एक हेड टू हेड कॉम्पिटिशन के अंदर होंगे। अच्छा, ऊपर से चीज़ ये भी तो बड़ी है कि जब भी रेटिंग का नंबर रिवील होगा ना, तुम देखना असली घमासान तो इंटरनेट पे तब मचने वाला है कि अरे इसने इसको हरा दिया, इसने इसको हरा दिया। इसके बाद वाली जो अपडेट है वो इस बार यूट्यूब सेंसेशन यानी कि current US champion Logan Paul के बारे में जुड़ी है। एंड लोगन पॉल को लेकर रिसेंट टाइम के अंदर कुछ बातें रिवील हुई हैं। बेसिकली हुआ क्या है कि WWE के जो ऑफिशियल बैनर थे उसके अंदर रिसेंट टाइम में लोगन पॉल को अपडेट किया गया है और लोगन पॉल ने रिप्लेस किया बैनर के अंदर रे मिस्टीरियो को। हुआ क्या है रिसेंटली जो लोगन पॉल, पहले तुम पुराना पोस्टर देखना, तुम्हें दिख रहा होगा एकदम लेफ्ट या फिर राइट साइड जो भी तुम्हारी साइड होगी, वहां तुम्हें एजे स्टाइल्स के साथ में रे मिस्टीरियो देखने के लिए मिल रहे होंगे। लेकिन बाय the way तुम लोग को बता दो, लेफ्ट साइड के ऊपर तुम नया ग्राफिक देखोगे उसके अंदर तुम्हें यूट्यूब सेंसेशन लोगन पॉल मिलने वाले हैं। Same goes with SmackDown banner. SmackDown के अंदर पहले रे मिस्टीरियो थे, लेकिन अब जैसे रे मिस्टीरियो इंजरी वगैरह के अंदर गए हैं, अब WWE वालों ने वहां पर भी लोगन पॉल को रिप्लेस कर डाला है। तो ये कुछ बातें हैं जो कि मुझे लगा तुम लोग को बतानी चाहिए कि WWE वाले अब लोगन पॉल का कहते हैं ना एकदम भर भर के एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं। जिन लोगों को नहीं पता लोगन पॉल ने बॉक्सिंग से रिटायरमेंट भी ले ली है, तो ऑफकोर्स उनकी WWE को लेकर कमिटमेंट ज्यादा होगी। अब फिलहाल उनकी पहली अपीयरेंस बाकी है एज यूएस चैंपियन, जो कि शायद कल के SmackDown के शो में हो जाए। लेकिन ये कुछ बातें हैं कि रे मिस्टीरियो को रिसेंट टाइम में रिप्लेसमेंट मिली है WWE के बैनर्स के अंदर, और और किसी ने नहीं बल्कि उनके ही अपोनेंट जिन्होंने उनको हराया लोगन पॉल ने की है। अब जो आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है वो 30 मेंस royal rumble match या फिर WWE के अगले साल के रॉयल रंबल के प्रीमियम लाइव इवेंट के बारे में जुड़ी है, जिसका इंतजार हर साल सभी को होता है। कहते हैं एक दो महीने पहले जो हाइप बनती है वो सिर्फ रॉयल रंबल की अच्छी खासी बनती है, चाहे शो के लिए कुछ अनाउंस हो या फिर ना हो। बाय the way तुम लोगों को बता दो कि रिसेंट टाइम में एक बात आई है सामने, ये अपडेट रेसलिंग ब्लॉग की तरफ से आई है और इस अपडेट के अकॉर्डिंग जो WWE वाले हैं वो गंथर को बना सकते हैं royal rumble 2024 का विनर। अभी वो बैक स्टेज के ऊपर सपोर्ट किए जा रहे हैं विनर बनने के लिए, लेकिन एक कंडीशन है और वो कंडीशन बेसिकली ये है कि अगर WWE ड्रॉप करवा पाती है गंथर को इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप से, या फिर WWE सही से कहते हैं ना गंथर से वो आईसी टाइटल ले पाती है, तभी जाके वो रॉयल रंबल के अंदर जीतेंगे। ऐसा नहीं होगा अगर गंथर एंट्री ले रहे हैं आईसी चैंपियन अपने रॉयल रंबल के मैच के अंदर तो उस वाले मैच में वो जीत जाएंगे। हायर चांसेस तभी है गंथर के जीतने का अगर वो रॉयल रंबल मैच में एंट्री लेते हैं विदाउट आईसी चैंपियन। अबे बड़ी कंडीशन इसलिए because देखो सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स आ रहा है, वहां पर वो मिस का आमना सामना करेंगे, फिर दिसंबर आ जाएगा, I don't think so दिसंबर के अंदर कोई प्रीमियम लाइव इवेंट होगा, फिर हम लोग जाएंगे जनवरी के अंदर रॉयल रंबल शो के लिए, वहां पर गंथर कैसे टाइटल हार जाएंगे? क्या वो एक रैंडम SmackDown के शो में होगा, क्या वॉर गेम्स के अंदर दी एलिस्टर मिज उन्हें हरा सकते हैं? ये तो बस देखने वाली चीज होगी। लेकिन तुम्हारे हिसाब से क्या गंथर से वो आईसी टाइटल लेनी चाहिए और उन्हें बनाना चाहिए वर्ल्ड चैंपियन? अपना ओपिनियन तुम लोग शेयर करना कमेंट सेक्शन में। चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है, इस वाली वीडियो को तुम लोग नीचे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को भी करना ऑन। अब मैं तुमसे मिलता हूँ आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.